आप सभी से बात करके उस्तिती की भी जानकारी और व्यापक होती है और ये भी पता चलता है कि हम सहीद दिशा में आगे बढ़ रहे हैं ये लगातार मिलना, चर्चा करना जरूरी भी है क्योंकि जैसे जैसे कोरोना महामारी को समय बीत रहा है नई नई परिस्तितियां भी पैदा हो रही है अस्पतालों पर दबाओ, हमारे स्वास्त कर्मियों पर दबाओ रोज मरा के काम में निरंतरता का न आना पाना ये हर दिन एक नई चुनवती लेकर आते हैं मुझे संतोस हैं कि हर राज्य अपने अपने स्तर पर महामारी के खिलाब लड़ाई लड़ रहा है और चाहे केंद्र सरकार हो, चाहे राज्य सरकार हो हम अनुभव कर रहे हैं कि हम लगातार एक टीम बन करके काम कर पा रहे हैं और यही टीम स्पिरिट जो है वो एक परिणाम लाने में हम सफल हुए है इतने बड़े संकट को जिस प्रकार से हमने मुकावला किया है उसमें सबका साथ मिल करके काम करना यह बहुत बड़ी बात है सभी माने मुख्यमंत्री जी आज 80% एक्टिव केसिस हम जो आज मिले हैं इन 10 राज्यों में है और इसलिए कोरोना के खिलाप लड़ाई में इन सभी राज्यों की भूमिका बहुत बड़ी हो जाती है आज देश में एक्टिव केसिस छे लाग से जादा हो चुके हैं जिन में से जादा तर मामले हमारे इन 10 राज्यों में है इसलिए यह आवशकतार लगी कि इन 10 राज्यों के एक साथ बैठ करके हम समिक्षा करें चर्चा करें और उनकी जो बेस्ट प्रक्टिसिस है उन्होंने किस किस प्रकार के नए इनिशिटिव लिए हैं जो सब के ध्यान में आएं क्योंकि हर कोई अपने अपने तरीके से प्रयास करी रहा है और आज की इस चर्चा से हमें एक दुसरे के अनुभों से काफी कुछ सिखने को समझने को मिला है कहीं न कहीं ये एक भाव आज निकल कर आया है कि अगर हम मिलकर अपने इन दस राज्यों में कोरोना को हरा देते हैं तो देश भी जीत जाएगा साथियों टेस्टिंग के संख्या बढ़कर हर दीन साथ लाग तक पहुँच चुकी है और लगातार बढ़ भी रही है इससे संक्रमन को पहचानने और रोकने में जो मदद मिल रही है आज हम उसके परणाम देख रहे हैं हमारे हाँ एवरेज फटलिटी रेट पहले भी दुनिया के मुकाबले काफी कम था संतोष की बात है कि ये लगातार और कम हो रहा है एक्टिव केसिस का प्रतिशत कम हुआ है रीकवरी रेट लगातार बढ़ता जा रहा है सुधरता जा रहा है तो इसका आर्थ ये है कि हमारे प्रयास कारगर सिद्ध हो रहे है सबसे अहम बात ये है कि इससे लोगों के बीज भी एक भरोसा बढ़ा है आत्मे विश्वाद बढ़ा है और डर का माहौल भी कुछ कम हुआ है और जैसे जैसे हम टेस्टिंग को बढ़ाते जाएंगे हमारी ये सफलता आगे और भी बढ़ी होगी और एक संतोस का भावम को अनुभव होगा हमने मृत्युदर को एक प्रतिसद से भी नीचे लाने का जो लक्ष रखा है इसे भी अगर हम थोड़ा और प्रयास करें बड़े फोकस में में प्रयास करें तो वो लक्ष भी हम हासिल कर सकते हैं अब आगे हमें क्या करना है कैसे बढ़ना है इसे लेकर भी काफिस परस्ता हमारे बीच में भी उभर करके आई और एक प्रकार से ग्रासूट लेवल तक सब लोगों के दिमाग में पॉच गया अब क्या करना है कैसे करना है कब करना है बात हिंदुस्तान के नागरी नागरी तक हम पहुचा पाए है अब देखें जिन राज्यों में टेस्टिंग रट कम है और जहां पॉजिटिव रेट ज्यादा है वहां टेस्टिंग बढ़ाने की जरुवत सामने आई है खास तोर पर बिहार, गुजरात, यूपी, पर्चम मंगाल और तेलंगडा यहां टेस्टिंग बढ़ाने पर खास बल देने की बात हम लोगों की बातचीत में से उभर करके आ रही है सात्यों अब तक का हमारा अनुभव है कि कोरोना के खिलाफ, कंटेन्मेंट, कॉंटेन्ट ट्रेसिंग और सर्वेलन्स यह सबसे प्रभावी हत्यार है अब जनता भी इस बात को समझ रही हैं, लोग पूरी तरह सयोग भी कर रहे हैं यह जागरुकता की हमारी कोशिशों के से एक अच्छे प्रणाम के तरफ हम आगे बढ़े हैं हम कॉरंटाइन की ववस्ता इसी वज़े से आज इतने अच्छे तरीके से लागू कर पा रहे हैं एक्सपर्ट्स अब यह कह रहे हैं कि अगर हम सुरूवात के 72 गंटे में ही केसिस की पहचान कर ले तो यह संक्रमन काफी हद तक दीमा हो जाता है और इसलिए मेरा सबसे आगर है कि जैसे हाथ धोने की बात हो दोगज की दूरी की बात हो मास की बात हो कहीं पर न थूंकने का आगर हो इन सब के साथ अब सरकारों में और सरकारी ववस्ताओं में भी और कोरोना वारियर के बीच भी और जनता में भी एक नया मंत्र हमें बराबर पहुंचाना पड़ेगा और वो है 72 घंटे में जिसको भी हुआ है उसके आसपास के सब को उसका टेस्टिंग हो जाना चाहिए उनका टेस्टिंग होना चाहिए उनके लिए जो आवशक है वो व्यवस्ता होनी चाहिए अगर ये 72 घंटे वाली फॉर्मिला पर हम बल देते हैं तो आप मानिए कि बाकी जो जो चीजे हैं उसके साथ अब इसको जोड़ देना है कि 72 घंटे के बीतर बीतर इन सारे कामों को कर लेना है और टेस्टिंग नेटवर्क के अलावा आरोग्य सेतु एब भी हमारे पास है आरोग्य सेतु की मदद से अगर हमारी एक टीम रेगुलर्ली उसका एन हमने देखा कि हर्याना के कुछ जिले उत्तरप्रदेश के कुछ जिले और दिल्ली एक ऐसा कालखंड आया कि बड़ी चिंता का विशय बन गया सरकार ने भी दिल्ली में ऐसी गोश्णा की कि लग रहा था कि बड़ा संकट पैदा होगा तो फिर मैंने एक रिवीव कि और हमारे होम मिनिस्टर सिमाद अमिश्याजी को नितृत्व में एक टीम बनाई और नए सिरे से सारा एप्रोच किया उन पांचो जिलों में भी और शहर में भी दिल्ली में बहुत बड़ी मात्रा में हम जो चाहते हो पर नाम ला पाए मैं समझता हूं कि कितना ही बड़ कठिन चितर दिखता हो लेकिन सिस्टेमेटिक तरीके से अगर आगे बढ़ते हैं तो चीजों को हम हपते दस दिन में अपने तरब मोड सकते हैं और हैं अमने अनुभो करके देखा है और इसी रणदिती के भी जो मुख मिंदू यही थे प्रियासों का परणाम हमारे सामने है हॉस्पिटल्स में बहतर मैनेजमेंट, आईस्यू बेट्स के संख्या बढ़ाने जैसे प्रायासों ने भी बहुत मदद की है साथियो सबसे ज़्यादा प्रभावी आप सबका अनुभव है आपके राज्यों में जमीनी हकीकत की निरंतर निग्रानी करके जो नतीजे पाए गए सफलता का रास्ता उसी से बन रहा है आज जितना भी हम कर पाए हैं वो आप सबके अनुभव उसमें काफी मदद कर रहे हैं मुझे विश्वास हैं कि आपके इस अनुभव की ताकात से देश ये लड़ाई पूरी तरह से जीतेगा और एक नई शुरुवात होगी आपके और कोई सुजाव हो कोई सलाव हो तो हमेशा की तरह मैं हर समय आपके लिए उपलब्द हूँ आप जुरू बताइए और मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ सावय सरकार के सभी अधिकारी भी आज मुझूद थे जिन जिन बातों का आपने जिक्र किया है जिसके चिंता करनेगले कहा है टीम पूरी तरह तुरंत ही उसको आगे बढ़ाएगी लेकिन हम जानते हैं कि ये जो कालखन होता है सावन भादो और दिवाली तक का तो कुछ बिमारी का और बिमारियों का भी माहौल बन जाता है उसको भी हमें समालना है लेकिन मुझे विश्वास है कि हम जो एक प्रतिशत से नीचे मृत्यूदर लाने का लक्ष रीकवरी रेट तेजी से बढ़ाने का लक्ष 72 घंटे में सारे कॉंटेक परसंट को तक पहुंच करक इन मंत्रों को लेकर कि अगर हम थोड़ा फोकस एक्टिविटी करेंगे तो हमारे जो दसराज्य जहां पर 80% केसिस हैं हमारे दसराज्य जहां 82% मृत्यू हैं हम दसराज्य इस पूरी स्थिति को पलड़ सकते हैं हम दसराज्य मिल करके हम भारत को विजय बना सकते हैं और पिर एक बार आपने बहुत समय निकाला समय की कमी के बावजूद भी बहुत ही अच्छे डंग से आपने अपने सारी बाते रखी हैं मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ